यूपी के कानपुर देहात में उस वक्त हड़कंप मच गया जब गांव में खड़े कुछ लोगों पर यूपी पुलिस सिपाही और फौजी ने अपने साथियों के साथ मिलकर उन लोगों पर चलाई कई राउंड गोलियां। गोली लगने से तीन लोग हुए घायल। गांव में गोलियों की तड़तड़ाहट से मचा हड़कंप। ग्रामीणों ने घटना की सूचना पुलिस को दी। वहीं सूचना पर पांच थानों की भारी पुलिस फोर्स मौके पर पहुंची और घायलों को एम्बुलेंस से अस्पताल में भर्ती कराया और जांच में जुट गई। ताजा मामला कानपुर देहात के राजपुर बैना गांव का है, जहां बताया जा रहा है कि पुरानी रंजिश के चलते पुलिस सिपाही और फौजी ने अपने साथियों के साथ मिलकर इस घटना को अंजाम दिया है।
लोगों ने उन लोग वो लोग आके और मतलब कि ऐसे कुछ पहले का मैटर था, थोड़ा बहुत उनकी झगड़ा हो गई, हम लोग शांति हो गई थी। इसके बाद उन लोगों ने आके गोली गांव में गोली गाली देने लगे और गोली मार दी।
घायलों की माने तो कुछ दिन पहले उनका किसी बात पर चैनपुर गांव निवासी शैलेंद्र सिंह से विवाद हो गया था, फिर बाद में सुलहनामा भी हो गया था। वहीं गांव के ही पृथ्वीराज सिंह शराब के नशे में गाली गलौज करने लगे, जिसका विरोध करने पर वो झगड़े में आमादा हो गए। फिलहाल मामले को बढ़ता देख टाल दिया गया। लोगों का कहना है कि जब दीपक सिंह अपने घर में था, फिर से पृथ्वीराज जो यूपी पुलिस में सिपाही के पद पर तैनात है, वो जैनपुर गांव निवासी शैलेंद्र सिंह फौजी व उसके साथियों के साथ गांव आ गए और उन दोनों ने दीपक, अजीत और मानवेंद्र सिंह के ऊपर ताबड़तोड़ गोलियों की बौछार कर दी। गोली लगने से तीनों लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। गांव में गोलियों की तड़तड़ाहट से लोगों में हड़कंप मच गया। वही घटना को अंजाम देकर पांचों आरोपी एक घर में घुस गए, जिसको गांव वालों ने चारों ओर से घेर लिया और घटना की सूचना पुलिस को दी। वही घटना की जानकारी होने पर पांच थानों की भारी पुलिस फोर्स मौके पर पहुंच गई और आरोपियों को घर से बाहर निकालने में जुट गई। पुलिस ने असलहे को बरामद कर लिया और आरोपियों को भी मौके से गिरफ्तार कर लिया। वहीं घायलों को गंभीर हालत में अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां उनका इलाज चल रहा है। पुलिस अभी भी मामले में और भी जांच कर रही है कि इन लोगों के साथ और कौन-कौन शामिल है। वही घटना गांव में तनाव की स्थिति बनी हुई है। कानपुर देहात से रजा मोहम्मद की रिपोर्ट।